वहां से 1.56 volt apply कर रहे हैं और output में हमको 1.55 volt मिल रहे हैं almost same ही मिल रहे हैं बट अभी हम अगर negative signal इसको देते हैं minus 411 milli volt अगर मैं यहां apply कर रहा हूं तो हमें 0 ही output मिल रहे हैं हमें minus 411 volt मिलना चाहिए था यहां फिर negative में अभी मैं minus 4.19 apply कर रहा हूं तो 4.19 मुझे यहां पर मिल नहीं रहा है जो buffer का function है as it is signal मुझे यहां पर देना चाहिए था negative signal को यह process ही नहीं कर पा रहा है negative signals के लिए यहां पर मुझे output 0 ही मिल रहा है लेकिन अगर मैं यहां पर positive direction में कोई भी signal दे ही रहा हूं उसके लिए मुझे output मिल रहा है भले ही वहां पर थोड़ा सा offset हमें दीख रहा है और आपको बोला था कि हम opam पे आपको experiment करके भी दिखाएंगे आज की वीडियो में हम opam पे एक experiment करके आपको show कर रहे है opam as a buffer कैसे यूज किया जाता है और उसमें positive और negative signal की processing कैसे होती है उसके लिए आपको circuit में क्या changes करने होते है यह सारा कुछ आज हमने इस वीडियो में explain किया है तो चलिए वीडियो start करते है experiment perform करने के लिए हम grid board यूज कर रहे है एक opam ic यूज कर रहे है function generator यूज कर रहे है जिससे हम signal provide करेंगे multimeter यूज कर रहे है जिससे हम output का voltage measure करेंगे और एक battery भी यहाँ पे यूज कर रहे है opam as a buffer इसका circuit diagram यहाँ पे अभी हम आपको शो कर रहे है इस circuit diagram के according ही यहाँ अभी सारे connections हम grid board में करने वाले हैं तो चलिए connection start करते हैं friends यह circuit अभी यहाँ complete हो गया है मैं आपको connection एक पर explain कर देता हूँ यहाँ पे हमने opam use किया है यह 8 pin का opam है फॉर्थ नंबर का जो pin है उसको हमने ground से connect कर दिया है बैटरी के negative terminal से connect किया हुआ है जो as a ground potential act कर रहा है सेवंध नंबर के pin पे VC से supply दिया है मिस positive supply दिया है फॉर्थ नंबर का pin को ground करके रखा हुआ है जो second number का inverting terminal है उसको output से short किया हुआ है और output to voltage measure करने के लिए हम पे multimeter भी हमने connect किया हुआ है थर्ड नंबर के pin पे function generator का input provide कर रहे है और इस वे से यह पूरे connections यहां पे complete हो गए है अब हम function generator से signal वेरी करके देखेंगे वोल्टेज और क्या मिलता है वो भी चेक करेंगे यहां फ्रेंट साब देख सकते हम जो function generator वहां से 1.56 वोल्ट अप्लाइ कर रहे है और output में हमको 1.55 वोल्ट मिल रहे है almost same ही मिल रहे है जो offset voltage होता है उसके वाज़े से आप कुछ variation मिलेंगा 3.37 वोल्ट अप्लाइ करने पे भी हमें 357 वोल्ट ही मिल रहे है जो expected है buffer में वैसा मिलना चाहिए 5 वोल्ट देने पर output हमको exact 5 वोल्ट यहां पे मिल रहे है अब हम voltage अगर कम करते तो भी output हमें same जो भी level हमने दिया है कम करके वही हमको यहां पे मिल रहे है तो यह buffer के दरह काम कर रहे है बट अभी हम अगर negative signal इसको देते है माइनस 411 मिली वोल्ट अगर मैं यहां अपलाए कर रहा हूं तो हमें 0 ही output मिल रहे हमें माइनस 411 वोल्ट मिलना चाहिए था यहां फिन निगेटिव में अभी मैं माइनस 4.19 अपलाए कर रहा हूं तो 4.19 मुझे यहां पे मिल नहीं रहा है जो buffer का function है as it is signal मुझे यहां पे देना चाहिए था वोल्ट अपलाए कर रहे तो उनको 2.64 वोल्ट यहां पे मिल रहा है तो निगेटिव वोल्टेज को process करने के लिए आपको circuit में क्या change करना है वह अभी मैं यहां पर आपको करके बताता हूं वह changes अगर आपने कर लिए तो आप निगेटिव वोल्टेज भी यहां पर प्रोसेस कर पाएंगे तो चलिए अभी वहाले connections भी हम यहां complete करते हैं प्रेंट्स जैसे कि इस circuit में आप देख सकते हमने एक और बैटरी यहां पर यूज किये हैं और उस बैटरी का positive terminal जो है first वाली बैटरी के negative terminal से connect कर दिया है उसको ground potential पे हमने दिया हुआ है आप एम का ज अब इसको purely negative voltage यहां पर हम दे रहे हैं इसके पहले उसको zero potential मिल रहा था, multimeter and function generator के connection as it is है अब इसमें हम आपको experiment करके दिखाते हैं इस signal कैसे process करेंगा friends आप इस circuit में भी देख सकते हैं हम 2.3 volt इसको apply कर रहे हैं और output में भी हमें 2.3 volt मिल रहा है function generator में अभी off कर देता हूं जैसे ही मैं इसे off करूंग वहाँ 0 volt मिलने लगा on करने पर again मुझे 2.31 volt मिलने लग जया हूं अब यह buffer की तरह work तो कर रहे है positive direction में perfectly काम कर रहे हैं बट है हमारा interest negative signal के लिए है अब मैं negative signal अगर apply कर रहा हूं तो मुझे यहाँ पर negative output भी मिलने लगा जो पहले नहीं मिल रहा था जैसे आप देख सकते हैं minus 2 volt भी हम मुझे मिल रहे हैं और minus 4 volt भी मुझे मिल रहे हैं अब यह जो पूरा circuit है यह जो buffer circuit है यह positive और negative दोनों signal को process करने लायक बन गया है अगर आपको कोई ओपेम को positive negative दोनों signal के लिए work कराना है तो आपको dwell power supply की ज़रुत होंगी जिसमें positive और negative power supply यूज करना होगा यह same चीज़ data sheet में भी mention होती है so friends आज की वीडियो में हमने आपको buffer कैसे बनाते है ओपेम को use करके और दोनों signal को कैसे process किया जाता है with dwell power supply यह बताया next वीडियो में हम कुछ और circuits इसमें perform करके आपको दिखाएंगे so that आप और knowledge इस ओपेम से gain कर सके अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप इसे like कीजिए channel पे नए है तो subscribe भी कीजिए और share भी कीजिए मिलते हैं next वीडियो में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद